हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे cipzer रोघेने जैतून यानी cipzer जैतून तेल के बारे में। इस तेल के बारे में आप बखूबी जानते होंगे कि ये तेल कितना ही गुणवर्धक है, स्वास्थ्यवर्धक है और कितने सारी बीमारियों को ख़त्म करने में इसका यूज़ किया जाता है। क्योंकि इस तेल में बहुत सारे विटामिन्स मिले होते हैं, बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट मिले होते हैं, जिनका यूज़ बहुत सारी बीमारियों में भी किया जाता है। तो इस video को आप last tak dekhe taki ये आप जान सके कि इस जैतून तेल का यूज कहाँ कहाँ पे आप कर सकते हैं। तो cipzer जैतून के अनगिनत फ़ायदे हैं। यह गुणों का भंडार है, यानी इस जैतून का तेल आप बच्चों से लेकर बड़ों तक सबके लिए यूज कर सकते हैं और सबके लिए बहुत ही गुणकारी है। cipzer जैतून का तेल स्वास्थ्य, त्वचा और बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। इसके प्रयोग से blood pressure और वजन को आप मेंटेन में कर सकते हैं। cipzer जैतून तेल diabetes से बचाव के अलावा डिप्रेशन और कब्ज की समस्याओं से आराम दिलाने में असरदार है। cipzer जैतून तेल न सिर्फ स्वास्थ्य में सुधार लाता है बल्कि पाचन तंत्र को भी एकदम मजबूत करता है, ठीक करता है। cipzer जैतून तेल दिल से जुड़ी बीमारियों के खतरों को कम करने के साथ साथ त्वचा और बालों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। cipzer जैतून तेल के प्रयोग प्राचीन काल से ही बच्चों के शरीर के मालिश करने के लिए प्रचलित है, क्योंकि इसके प्रयोग से, इसके मालिश से त्वचा मुलायम होती है। साथ ही साथ ये हड्डियों की मजबूती को भी बनाए रखता है। cipzer जैतून तेल में पॉलीफेनॉल, विटामिन सी और सिस्टेस्टेरोल है, जो कि सेल्स को नष्ट होने से बचाता है और बढ़ती उम्र के असर को कम करता है। पर इसको लेना कैसे होता है, तो 30 एम एल गुनगुने पानी के साथ आपको रात में सोने से पहले लेना है। बाकी नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल करके इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, इसके बारे में अधिक जान सकते हैं। नहीं तो स्क्रीन पे दिए साइट्स पर, यानी स्क्रीन पे दिए प्लेटफॉर्म पे जाके, इन सभी साइटों पर जाके इस तेल को आप परचेज़ कर सकते हैं और घर बैठे मंगवा सकते हैं और इन सभी बीमारियों से आप छुटकारा पा सकते हैं। Thank you.